नमस्कार, Zee Business और ncdex आईपीएफ की खास पेशकश कमोडिटी की क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और इस सीरीज का हमारा मकसद यह है कि आपसे रूबरू हुआ जाए, मतलब डायरेक्ट आपसे हमारा इंटरेक्शन हो, इस सीरीज का यही मकसद है। और देश के कई हिस्सों में हमने कमोडिटी की क्लास आ, को लेकर हमने वहाँ पर पहल की है, बहुत अच्छा रिस्पांस मिला है। और आज इस कड़ी में हम पहुँचे हैं नवी मुंबई की वाशी मंडी। और नवी मुंबई की वाशी मंडी किसी परिचय का मोहताज नहीं है। आप समझिए कि मुंबई जैसे शहर में देश की वित्तीय राजधानी है, फाइनेंशियल कैपिटल है मुंबई। और मुंबई के बीचों बीच बसी ये मंडी अपने आप में इसलिए महत्वपूर्ण है कि आप समझिए कि इस मुंबई की जो एपीएमसी वाशी मंडी है, यहाँ से बहुत बड़ी मात्रा में, और इस मंडी की खासियत यह है कि किसी एक कमोडिटी की डोमिनेंसी यहाँ पर नहीं है, वेराइटीज ऑफ कमोडिटीज यहाँ पर हैं। और यहाँ के लोगों को, मुंबई की इतनी बड़ी आबादी को, ढाई करोड़ आबादी को और आसपास के इलाकों को अगर आप समझिए अनाज की सप्लाई हो रही है, आ, मसालों की सप्लाई हो रही है, पल्सेस की सप्लाई हो रही है, तो उस, उस लिहाज से ये मंडी बहुत महत्वपूर्ण है। वेजिटेबल, फ्रूट्स, उस लिहाज से भी इस मंडी की अहमियत बहुत ज़्यादा है। तो उस, उस जगह पर हम चर्चा करने पहुँचे हैं जहाँ पर इतनी ज़्यादा कमोडिटी एक साथ ट्रेड हो रही है। लेकिन आज जो हमारा मकसद है यहाँ पर चर्चा करने का, जो ऑडियंस हमारे बीच में है, हमारा फोकस होगा मसालों को लेकर, क्योंकि मसाला आप ये मान के चलिए कि आ, जैसे भी कविता ने आ, अपने इंट्रोडक्शन में ये बताया था कि मसालों की जो हमारी खुशबू है, अगर हम अंग्रेज के गुलाम हुए तो उसके पीछे मसाला, मसालों की एक बहुत बड़ी भागीदारी थी और मसालों की खुशबू की वजह से ही अंग्रेज यहाँ पर आए। बहुत लंबी पुरानी कहानी है इसकी आ, मसालों की। तो उस लिहाज से मसालों की जो इंडस्ट्री है वो कितनी बड़ी इंडस्ट्री है, कितना पोटेंशियल है उसमें ट्रेड का, और हमारे यहाँ खास करके जो हमारा सबसे बड़ा एग्री का एक्सचेंज है ncdex, वहाँ पर आपके लिए किस तरह से मसालों का प्लेटफॉर्म तैयार है, इसके ऊपर हम बात करेंगे और समझेंगे कि ये इंडस्ट्री आपके लिए कितनी वाइब्रेंट इंडस्ट्री। ठीक बात है। अब सादरी जी आप बताइए कि आप तो दोनों मार्केट को देख रहे हैं, फ्यूचर मार्केट और फिजिकल मार्केट। जो फिजिकल मार्केट का हमारा साइज है, राइट, बहुत बड़ा मार्केट है फिजिकल का, हमारा कंजम्पशन का मार्केट है, बहुत बड़ी मात्रा में हम प्रोड्यूस भी करते हैं। क्या फिजिकल मार्केट और फ्यूचर मार्केट के बीच प्रॉपर तालमेल है? मैं साइज वाइज पूछ रहा हूं, जितना बड़ा साइज हमारा फिजिकल मार्केट का है, क्या उस साइज को हम ठीक से हैंडल कर पा रहे हैं थ्रू एक्सचेंज?
आ, सर जी नहीं, इसमें एक काफ़ी मिसबैलेंस हम काफ़ी सालों से देख रहे हैं। अगर आप इसको स्ट्रेट अवे कंपेयर करें तो धनिया तकरीबन चार साढ़े चार लाख टन का क्रॉप है, एक्सचेंज में उसका ओपन इंटरेस्ट अभी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, मतलब which is not even five percent. Same अगर आप जीरा में देखें या turmeric में भी देखें तो मोर देन फाइव परसेंट का हम उसमें पार्टिसिपेशन नहीं देख पाते।
फिर भी लोग कहते हैं कि एक्सचेंज की वजह से दाम ऊपर नीचे जा रहे हैं।
सर वो कैसा है ना कि when too many people speak lies वो अपने आप बहुत बाकी की जनता उसको सच समझने लगती है।
आप कह रहे हैं कि सब झूठ बोल रहे हैं, ऐसा नहीं होता है।
सर झूठ नहीं, चलो मिसकंसेप्शन समझ ले, गलत फहमी।
हाँ, गलत फहमी है ना, ठीक है,
हाँ जी, बिकॉज बेसिकली वो एक बहुत छोटा उसका ये है। और अगर किसी को भी लगता है कि भाई ये प्राइस ओवर वैल्यूड है तो आप फ्यूचर शॉर्ट करिए और उसके ऊपर अपने एक्सचेंज की डिलीवरी दीजिए। एक्सचेंज के हर एक कॉन्ट्रैक्ट के स्पेसिफिकेशंस है वो फेयर एवरेज या at least seventy percent of the crop को कवर करते हैं। सेंटर्स जितने भी मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स है वो सारे एक्सचेंज कवर करती है, या जो मेजर मार्केट्स हैं उसको कवर करती है। तो अगर कोई फाइनेंशियल प्लेयर हम जैसा अगर इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है तो आई थिंक जो ग्रास रूट लेवल पे वो तो शुरुआत के पहले स्टेप से हमसे एक कदम आगे है, तो उनको आगे चढ़ के इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाना चाहिए और इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए।
बिल्कुल ठीक बात है। आप कह रहे हैं कि पार्टिसिपेट करना चाहिए, लेकिन जाएगा। जो हम अभी डिस्कस कर रहे थे कि मार्केट में अगर बहुत ज्यादा शार्प फ्लक्चुएशन हो रहा है, प्राइसेस में ऊपर नीचे हो रहा है, उसको कंट्रोल करने का तरीका क्या होना चाहिए, टूल्स क्या होना चाहिए?
सर देखो, मार्केट में सबसे पहले जैसे कीर्ति भाई ने भी कहा कि भाई पार्टिसिपेशन चाहिए, तो पार्टिसिपेशन इज वन वे। और पार्टिसिपेशन कैसे आता है? पार्टिसिपेशन सबसे पहले ये हो कि मास पार्टिसिपेशन हो, कि भाई ज्यादा से ज्यादा नंबर ऑफ पीपल, कि भाई instead of one person trading hundred M T we should have ten people trading ten M T, क्योंकि फिर उससे उनका एपिटाइट बढ़ सकता है।
हम्म, हम्म।
और इसमें कैसा है कि ये एक थोड़ा चिकन एंड एग प्रॉब्लम है। जैसे भी आपने कहा कि हम पाँच जन मिलके दस दस परसेंट कर ले तो उससे पचास परसेंट का क्रॉप कवर हो जाएगा।
यही किया है, यही एमओयू साइन कर
नहीं नहीं बस सर, उससे तो सर मैं तो टेन परसेंट थोड़ी है, मतलब मैं तो सर अगर क्रॉप साइज का अगर हल्दी का एग्जांपल ले तो हल्दी की क्रॉप इस साल पाँच लाख एमटी की है, और ncdex और सेबी ने जो खास ncdex नहीं चलो सेबी ने जो पोजीशन लिमिट्स निर्धारित की है वो सर नियर मंथ में चौबीस सौ टन है और ओवरऑल नाइन्टी सिक्स हंड्रेड एमटी है। तो वो तो वो तो सर टोटल क्रॉप साइज का फोर परसेंट भी नहीं हुआ, तो मतलब टू परसेंट हुआ खाली नाइन्टी सिक्स हंड्रेड एमटी।
तो अकेले आप ले लेंगे, अकेले। हाँ, ठीक बात
तो इसीलिए द मेन थिंग इज कि आप नंबर ऑफ पीपल पार्टिसिपेटिंग, कि भाई वही कि भाई हर लोग कम से कम जो इससे जुड़ा हुआ है वो एक लॉट दो लॉट करे। इनफैक्ट इसमें यही है कि भाई पब्लिक को अवेयरनेस नहीं है या पब्लिक करना नहीं चाहता।
है।
मैं एक एग्जांपल दूँगा, अभी पिछले साल ncdex के लिए ही एक प्रोग्राम के लिए हम लोग ऊंझा गए थे, तो ऊंझा के पास एक टेन किलोमीटर दूर उनावा करके एरिया है।
हम्म।
उनावा में अगर आप अपने कार की खिड़की भी नीचे करोगे ना तो आपको जीरा की महक आने लगेगी।
नहीं, वो तो आप ऊंझा जैसे क्रॉस करेंगे तब भी आते हैं।
यस, और तो वहाँ जब हम, मैं और बाकी ncdex वाले लोग बैठ के बात कर रहे थे तो होटल में जो सर्विंग स्टाफ था वो समझ गया कि भाई ये लोग किसी ना किसी फाइनेंशियल मार्केट से जुड़े हुए हैं। तो उसने तुरंत आके हमको पूछा कि भाई बैंक निफ्टी क्या लगती है, निफ्टी क्या लगता है। और तब मेरे साथ नीरव थे, तो मैंने नीरव को यही कहा कि ये है ना हम सबकी सबसे बड़ी हार है कि भाई ये दस दिन दूर बैठा है, बैंक निफ्टी बहुत बहुत तो चलो पिछले दो, एक महीने में तीस हजार या पिछले एक साल में तीस हजार से चालीस हजार हुई होगी, जबकि जो जीरा है वो सोलह हजार से चालीस हजार हो गया, और इसको अभी भी बैंक निफ्टी ही पूछनी है, whereas he sitting right at the house.
ठीक बात है, बिल्कुल ठीक।
अब आपके लिए फ्लोर ओपन है, आप लोग सवाल पूछिए, जो भी सवाल आपके मन में आ रहे हों। हमारे साथ बड़ा पैनल यहाँ पर मौजूद है, आपके उन तमाम सारे सवालों के जवाब मिलेंगे। बिल्कुल, थैंक यू सो मच, आप लोग यहाँ पर आए और बहुत डिटेल में आ, मसालों के ऊपर बातचीत हुई है और हम उम्मीद करते हैं कि इस इस कार्यक्रम के बाद आ, आप सब जब मसालों के ट्रेड में आएंगे तो आपके बाद आपके दिमाग में ये बात होगी कि ये ट्रेड आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है, हेजिंग क्यों ज़रूरी है, मार्केट में भारी उतार चढ़ाव से आप कैसे बच सकते हैं, उसके लिए क्या प्लेटफॉर्म तैयार हैं। इन तमाम मुद्दों पर बहुत डिटेल में बात हुई है और उम्मीद करते हैं कि इससे इस ट्रेड का भला होगा, आपका भला होगा, आपका ट्रेड बढ़ेगा, फलेगा फूलेगा, स्ट्रांग होगा, एक्सचेंज मजबूत होगा, हमारा फिजिकल का मार्केट मजबूत होगा और फिजिकल का मार्केट मजबूत होगा तो जो हमारे फार्मर हैं, जो किसान हैं मसालों के, वो भी समृद्ध होंगे, उनकी आमदनी भी बढ़ेगी। बहुत बहुत शुक्रिया। तो फिलहाल इस शो में इतना ही, छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद भी खबरें लगातार जारी हैं। नमस्कार।